हेलो, कैसे हो आप सब? अच्छे से होंगे। आप सभी को सबसे पहले गुड मॉर्निंग। और जो विद्यार्थी पशु परिचर की तैयारी कर रहे हो सारे साथी जुड़ जाएं और क्लास को शेयर भी कर दें। आज की क्लास बहुत ही इम्पोर्टेंट क्लास है। आज अपन चर्चा करने वाले लाइव स्टॉक असिस्टेंट एग्ज़ाम जो हुआ था आपका, उसके अंदर राजस्थान जीके के 40 क्वेश्चन यानी 40 प्रश्न आपसे पूछे गए थे, उन्हीं प्रश्नों को हल करने वाले हैं। एक बात मैं आपको क्लियर बता देता हूँ, अपन राजस्थान भूगोल, राजस्थान इतिहास, राजस्थान कला एवं संस्कृति तीनों को अच्छे से कवर करने वाले हैं। एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटने वाला है। तो बिल्कुल आप बेहिचक चैनल से जुड़ सकते हो और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हो। तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ, ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। मैं रोज़ आपको जो बातें बता चुका हूँ, फिर आपके दिमाग में क्या चल रहा आप बेहतर जानते हो। तो पहला सवाल आपके सामने है। इससे पहले अगर देखो कोई भी चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों से, अपने रिलेटिव से ज़रूर शेयर करें। मेरे इस चैनल पर आपको देखो, अगर कोई विद्यार्थी फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहा, कोई विद्यार्थी सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहा, कोई विद्यार्थी थर्ड ग्रेड या रिट की तैयारी कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ तो स्कूल लेक्चरर की तैयारी कर रहा है, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहा है, पटवारी की तैयारी कर रहा है, वीडियो की तैयारी कर रहा है, ठीक है, राजस्थान पुलिस की तैयारी कर रहा है, पशु परिचर के लिए तो खास क्लास है ही ये। इसके अलावा जो तैयारी कर रहे हैं ना, तो वह इस इसी चैनल पर 200 प्लस पेपरों का सॉल्यूशन आपको उपलब्ध है। उन पेपरों को देखकर आप, आप अपनी तैयारी के अंदर चार चांद लगा सकते हो। और स्पेशली ये आपकी जो क्लास है ये पशु परिचर वालों के लिए है। पशु परिचर वालों की शानदार क्लास होने वाली। पशु परिचर के मैं रोज़ आपको बताता हूँ। पशु परिचर में देखो, एक तो आपके part -A तो है 105 नंबर का, part -B आपका 45 का, टोटल 150 नंबर का आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। इसमें एक बात है कि कंपटीशन आपका ज़्यादा रहने वाला है, क्योंकि आपको पता है कि पशु परिचर में आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो टेंथ है, और इसमें देखो फॉर्म्स है जो थोड़े बहुत ज़्यादा आएंगे, तो इसलिए कहते हैं कि एक सटीक रणनीति के तहत, ठीक है, और सही मार्गदर्शन में आपको बिल्कुल तैयारी करनी चाहिए। और अभी से मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल वेट ना करें कि सर अभी तो बहुत टाइम पड़ा, बाद में तैयारी कर लेंगे। अभी से छः आठ घंटे आप सीटिंग बना लो अपनी, ठीक है, छः से आठ घंटे पर डे आपको देना है। मैं कहता हूँ जून या मई में आपका जब भी एग्ज़ाम होगा, वैसे अप्रैल और जून के मध्य दे रखा, लेकिन मेरे हिसाब से मई जून में आपका एग्ज़ाम होगा, तब तक आपकी एक बेहतरीन तैयारी हो जाएगी और आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा हो जाएगा कि आपको लगेगा कि भी सिलेक्शन मेरा हो जाएगा। इसीलिए अभी से अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें और बेहतर तरीके से अपनी तैयारी को जारी रखें। तो बढ़ता है पहला क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं पहला क्वेश्चन आपका क्या है।
कौन सा कूट सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखो पहला ही कूट आपका सुमेलित नहीं है, बाकी जगजीवन का जो रचना है वो अजीतोदय है, बिल्कुल सही है ये वाला। नयन चंद्र सूरी रचना हमीर महाकाव्य बिल्कुल सही है आपका। करमचंद का वंशोत्करण उत्कीर्तन काव्यम है, ये भी आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, तीनों सही है। लेकिन ये जो फर्स्ट वाला है ना, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसने पूछा सुमेलित नहीं है। तो सदाशिव की जो रचना है वो राज रत्नाकर है। कौन सी रचना है? राज रत्नाकर, ठीक है। और मैं बात कर लूँ अगर ये अमर काव्य वंशावली, तो ये रणछोड़ भट्ट तेलंग की है। किसकी है? रणछोड़ भट्ट तेलंग की आपकी रचना है ये, ठीक है, क्लियर, बिल्कुल आपको याद रखना। तो इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। राम सैकास्म, राम सैकास्म और स्फटिक नामक पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त हुए, कहाँ से प्राप्त हुए? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर फोर होगा भाई। आहड़ सभ्यता से आपके राम सैकास्म और स्फटिक नामक पाषाणकालीन उपकरण आपको प्राप्त हुए हैं। अब देखो आहड़ सभ्यता की बात है ये, तो थोड़ी सी अपन आहड़ सभ्यता के बारे में चर्चा कर ही लेते हैं। देखो आहड़ सभ्यता जो है ना आपकी, सबसे पहले मैं बात कर लूँ तो ये कौन सी नदी के किनारे स्थित थी, तो आपको बिल्कुल याद रखना आयड़, आयड़ नदी भी कह सकते हैं और बेड़च नदी के नाम से भी जाना जाता है। बेड़च या आयड़ दोनों नदियों के किनारे, मतलब ये एक ही नदी है, नाम दो है, इसी नदी के किनारे आपकी आहड़ सभ्यता फली फूली थी, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। ये आयड़ या बनास आपकी बेड़च जो नदी है बनास की सहायक नदी थी। आहड़ सभ्यता की अगर मैं बात करता हूँ तो देखो चार हजार ईसा पूर्व की आपकी सभ्यता है भाई, चार हज़ार ईसा पूर्व की आपकी ये सभ्यता है। और इसमें मैं बात कर लेता हूँ तो आहड़ सभ्यता से ताम्रयुगीन सभ्यता के जो प्रमाण मिले ना आपको अट्ठारह सौ ईसा पूर्व से बारह सौ ईसा पूर्व आपको इसमें ताम्रयुगीन सभ्यता के प्रमाण भी मिले हैं, ठीक है। और दूसरा मैं बात कर रहा आहड़ का प्राचीन नाम क्या, तो ताम्रवर्ती। आहड़ का प्राचीन नाम क्या है? ताम्रवती नगर है, बिल्कुल आपको याद रखना। इसे आघाटपुर के नाम से भी जाना जाता है, इसे धुलकोट के नाम से भी जाना जाता है, इसे आघाट दुर्ग के नाम से भी जाना जाता है। धुलकोट जो है इस सभ्यता के स्थानीय नाम है, बिल्कुल आपको याद रखना, स्थानीय लोगों द्वारा धुलकोट इसे कहा गया। इसकी खोज आपके ए के ए के व्यास के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? ए के व्यास के द्वारा, जिनका पूरा नाम है अक्षय कीर्ति व्यास। क्या नाम है? अक्षय कीर्ति व्यास।
1953 के अंदर। कब? 1953 में, बिल्कुल आपको याद रखना। दूसरा, आहड़ सभ्यता का उत्खनन कार्य 1956 में किसने किया था? आर सी अग्रवाल द्वारा। किसके द्वारा भाई? आर सी अग्रवाल के द्वारा। और मैं बात कर लेता हूँ सन 1961 से बासठ में V N Mishra, V N Mishra भी हो जाएंगे, एच डी सांकलिया भी हो जाएंगे। तो आहड़ सभ्यता से संबंधित आपके चार व्यक्ति हो गए। सबसे पहले आपके A K Vyas, Akshay Kirti Vyas, R C Agarwal, V N Mishra और एच डी सांकलिया। ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अब मैं बात कर लेता हूँ यहाँ के सभ्यता के लोगों का जो प्रमुख कार्य था ना, वो तांबा गलाना था। अभी क्या? तांबा गलाना, क्योंकि यह तांबे की बहुत सारी भट्टियाँ भी आपको प्राप्त हुई है। और इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो इस सभ्यता से काले और लाल रंग के आपको मृद भांड मिले। मृद भांड किसे कहते हैं? तो मृद भांड जो कहते हैं वो मिट्टी के बर्तनों को मृद भांड कहते हैं। क्या कहते हैं? मिट्टी के बर्तनों को आपको मृद भांड कहते हैं। और यहाँ देखो छह चूल्हों के प्रमाण भी मिले, एक साथ छह चूल्हे। कितने चूल्हे? छह चूल्हे। ये सवाल एग्जाम में पूछा हुआ है, वापस रिपीट भी हो सकता है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। छह चूल्हों के प्रमाण मिले, जिससे क्या साबित होता है कि यहाँ के जो परिवार थे ना वो संयुक्त परिवार की प्रथा में रहते थे। ठीक है, और मैं बात कर लेता हूँ तो देखो यहाँ छह तांबे की मुद्रा भी आपको मिली है, छह तांबे की मुद्रा भी मिली है, बिल्कुल आपको याद रखना। और सर्वप्रथम राजस्थान में खेती के प्रमाण आपको आहड़ से मिले, याद रखना। मैं बात नहीं कर रहा, मैं जुते हुए जुते हुए खेत के जो प्रमाण मिले वो तो कालीबंगा से मिले, लेकिन सर्वप्रथम खेती के प्रमाण जो मिले आपको आहड़ सभ्यता से मिले हैं। और यहाँ से एक सवाल आपका बार बार बनता, देखो ये सवाल बनता, गोरे और कोठे क्या है? गोरे व कोठे, गोरे वे कोठे क्या है? तो गोरे वे कोठे क्या है? ये इसी सभ्यता से संबंधित है। गोरे वे कोठे अनाज रखने के जो बड़े बड़ी कोठियाँ होती थी उसे गोरे वे कोठे कहा जाता था आपके आहड़ सभ्यता में। ये सवाल पाँच से दस बार रिपीट हो चुका है, वापस पूरे चांसेस है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो आहड़ सभ्यता का जो संबंध है ना वो ईरान की सभ्यता से माना जाता है। ईरान सभ्यता से इसका संबंध था सीधा, बिल्कुल आपको याद रखना, सवाल बन सकता है। आहड़ सभ्यता का संबंध था ईरान से, मेसोपोटामिया से, तो आपका जो आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? ईरान आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। और यहाँ देखो यहाँ एक एक सिक्का मिला था ना, एक मुद्रा मिली, उस पर अपोलो की मूर्ति भी अंकित है, तो ये भी आप याद रख सकते हो, ये भी सवाल आपका पूछा जा सकता है। अब बढ़ते हैं आगे और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। राजवल्लभ मंडन का संबंध है, तो तीन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर तीन है, निवास संबंधी इमारतों का निर्माण करना, ये राजवल्लभ मंडन का इससे संबंध है। देखो अगर मैं बात कर लेता हूँ, मंडन जो है महाराणा कुंभा का आपका दरबारी दरबारी कवि या साहित्यकार था। इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, जैसे रूपमंडन। रूपमंडन का संबंध मूर्तिकला से था। देव मूर्ति प्रकरण, इसका संबंध मूर्ति के निर्माण से था। वास्तु मंडन, इसका संबंध वास्तुकला से था। ठीक है, एक है वास्तुसार। वास्तुसार के अंदर जैसे दुर्ग, भवन, नगर निर्माण, राजप्रसाद, इससे इनका संबंध था। कोदंड मंडन, ये भी मंडन की रचना है, इसका संबंध धनुर्विद्या से था। ठीक है, एक है आपका वेद मंडन, जिसमें व्याधियाँ और निदान से इसका संबंध था। और एक जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ राजवल्लभ मंडन, इसमें क्या होता है, आवासीय घरों से लेकर राजप्रसाद और नगर की रचना का विस्तृत वर्णन आपको मिलता है। मंडन का एक भाई था, उसका नाम था नाथा। नाथा की भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है जिसे वास्तु मंजरी के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? वास्तु मंजरी। बिल्कुल आपको याद रखना, ये वास्तु मंजरी जो है नाथा की रचना है। ये सवाल भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। अब बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस राजपूत राजा की मृत्यु बुरहानपुर में हुई थी? तो बिल्कुल आपको याद रखना, बुरहानपुर में जो मृत्यु हुई थी बीकानेर शासक राय सिंह की हुई थी। ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना है। इनका ये जो थे आपके बीकानेर के शासक थे, इनके कार्यकाल की बात कर लो तो 1574 से लेकर 1612 तक इनका कार्यकाल था। ठीक है, और ये राव कल्याणमल के पुत्र थे, बिल्कुल आपको याद रखना। और इन्होंने मुगल बादशाह अकबर ने राय सिंह को 4000 का मनसब भी दिया था, बिल्कुल याद रखना। जबकि जहांगीर ने इसको बढ़ा दिया था। जहांगीर ने, मुगल बादशाह अकबर ने तो, सॉरी जहांगीर नहीं था, अकबर ने ही दिया था 4000 का। ठीक है, इसके बाद जहांगीर ने जो दिया था ना वो 5000 का मनसब दिया था। सही सही है, बिल्कुल मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था, कोई डाउट नहीं। 4000 का मनसब अकबर ने दिया था, 5000 का मनसब जहांगीर ने दिया था। किसने दिया था? जहांगीर ने, बिल्कुल आपको याद रखना। और 1577 की बात बता दूँ तो मुगल बादशाह अकबर ने राय सिंह को इक्यावन परगने दिए थे। कितने परगने दिए थे? इक्यावन परगने इनको दिए थे। और इन्हीं के काल के अंदर आपका जूनागढ़ का निर्माण हुआ था, जो कि करमचंद के देखरेख में आपका जूनागढ़ का निर्माण कंप्लीट हुआ था। जूनागढ़ का काम है ना, जूनागढ़ किला का काम तो आपका 1589 में स्टार्ट हो गया था, लेकिन कंप्लीट जो हुआ था ना वो पंद्रह सौ चौरानवे के अंदर हुआ था। ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और यही राय सिंह है जिन्हें मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताने का कर्ण कहा था। भाई क्या कहा था? राजपुताने का कर्ण। राजपुताने का कर्ण किसे कहा है? तो बिल्कुल इसी राय सिंह को राजपुताने का कर्ण कहा था। किसने कहा था? मुंशी देवी प्रसाद ने आपका कहा था। अब देखो इनकी है ना चार पुस्तकें जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछी जाती। यहाँ से सवाल आपका बन सकता है कि भाई महाराजा राय सिंह की पुस्तकें मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले राय सिंह महोत्सव, राय सिंह महोत्सव, ठीक है, एक किताब होगी। दूसरी ज्योतिष रत्नमाला, कौन सी? ज्योतिष रत्नमाला, ठीक है, थोड़ा आप राइटिंग देख लेना, मैं बोल रहा हूँ वैसे ही। और एक आ गया आपका बाल बोधिनी, कौन सा बोधिनी? बाल बोधिनी, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और आखिरी जो इनकी किताब है चौथी, वो है वैदक वंशावली, वैदक वंशावली, ये लो, ये चार किताबें बार बार एग्जाम में पूछी जाती और यहाँ से आपकी पूरी संभावना कि सवाल वापस से रिपीट हो सकता है, तो बिल्कुल आपको याद रखना है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। मुछाला महावीर मंदिर स्थित है, तो मुछाला महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? तो मुछाला महावीर मंदिर जो आपका स्थित है वो बिल्कुल आपके घाणेराव के अंदर स्थित है भाई। कहाँ? घाणेराव, पाली के अंदर आपका पड़ता है, बिल्कुल आपको याद रखना है। अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को विजित कर उसका नाम खैराबाद रखा था? तो छः का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर तीन, सिवाना को जीतकर इसका नाम खैराबाद रखा था, बिल्कुल आपको याद रखना। चित्तौड़गढ़ को जीतकर इसका इसका जो नाम रखा था वो खिजराबाद रखा था, और जालोर को जीतकर उसका नाम जलालाबाद रखा था। क्या रखा था? जलालाबाद, बिल्कुल आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। जुलगमैन चरित्र की रचना किसने की थी? तो ये जुलगमैन नहीं है, बिल्कुल मैं आपको बता सकता हूँ, ये आपका जो है ये हो जाएगा जुगलमैन। क्या है भाई? जुगलमैन, इंग्लिश में देख सकते हैं जुगलमैन चरित्र। ये जो रचना है ना, ये किन की रचना थी? ये कृष्णदास पेहारी की रचना है, ठीक है। किन की रचना है? कृष्णदास पेहारी। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखो ये सवाल एक बार ही पूछा, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, वापस से रिपीट हो सकता है, अच्छा सवाल है, बिल्कुल आपको याद रखना चाहिए। दुगारी चित्रशैली का संबंध है, दुगारी चित्रशैली आपकी बूंदी में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? बूंदी में। ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तोरावाटी, काठेड़ी, राजावाटी बोलिया का संबंध है, तो तोरावाटी, काठेड़ी और राजावाटी जो बोली जाती है आपके कहाँ? ढूंढाड़ी, इसका जो संबंध है ढूंढाड़ी से, यानी जयपुर के आसपास के एरिया के अंदर आपके तोरावाटी, काठेड़ी, राजावाटी आपकी बोलियां बोली जाती है, और ये जो है ढूंढाड़ी की उपबोलियत है आपकी। डिंगोली क्या होता है? डिंगोली, डिंगोली जो होता है आपका स्त्रियों का व्रत होता है भाई। डिंगोली क्या होता है? स्त्रियों का व्रत होता है, उसे डिंगोली कहा जाता है। राव जैतसीरो छंद किसने लिखा? तो राव जैतसीरो छंद जो लिखा था बिट्टू सूजा के द्वारा लिखा गया था। किसके द्वारा? बिट्टू सूजा के द्वारा। ब्राह्मणी माता का मंदिर स्थित है, तो ब्राह्मणी माता का मंदिर आपके बारह के अंदर पड़ता है। कहाँ पड़ता है भाई? बारह के अंदर पड़ता है। और एकमात्र ब्राह्मणी माता के मन, माता माता के मंदिर के अंदर पीठ की पूजा की जाती है। पूरे विश्व में पीठ की पूजा कहाँ की जाती है? ब्राह्मणी माता के मंदिर में पीठ की पूजा आपकी की जाती है। प्रताप सिंह बारहठ को किस षड्यंत्र केस के तहत जेल भेजा गया था? तो इसके मैं सही आंसर की बात कर लूँ तो बिल्कुल तेरह का जो राइट आंसर हो जाएगा बनारस षड्यंत्र केस। देखो राजस्थान में आपके तीन बारठ हुए, जोरावर सिंह बारहठ, केसरी सिंह बारहठ और प्रताप सिंह बारहठ। तो प्रताप सिंह बारहठ के बारे में आप क्लियर कर लेते हैं। देखो सबसे पहले इनके जन्म की बात कर लूँ तो अठारह सौ तिरानवे में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। ये प्रताप सिंह के पुत्र थे, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। सॉरी सॉरी गाइस, ये केसरी सिंह के पुत्र थे, प्रताप सिंह बारहठ थे खुद थे, इनके चाचा थे जोरावर सिंह बारहठ, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और देखो मैं बात कर लूँ तो इससे क्रांतिकारी का जो प्रशिक्षण दिया था वो किसने दिया था? मास्टर अमीर चंद ने दिया था। किसने दिया था भाई? मास्टर अमीर चंद की प्रेरणा से ही ये देश को स्वतंत्र कराने में जुटे थे, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और देखो 1914 की बात है, 1914 पर जब इन पर जो बनारस षड्यंत्र केस के जो आरोप थे हो गए थे, फिर इनको बरेली जेल में डाल दिया था। कौन सी जेल में डाला? बरेली जेल के अंदर इनको रखा गया था। अब देखो इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ जो कि एग्जाम में आपका सवाल बनेगा, बड़ा ही शानदार फैक्ट मैं आपको बताने वाला हूँ, मज़ा आएगा आपको। देखो बरेली में एक अंग्रेज़ था, उसका नाम था क्लीवलैंड। क्या नाम था? क्लीवलैंड। ये क्लीवलैंड जो था ना, क्लीवलैंड ने ही प्रताप सिंह को राज उगलवाने के लिए कहा कि तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत रोती है। तो पता है प्रताप सिंह बारहठ ने क्या जवाब दिया था कि मेरी माँ रोती है तो रोने दो, लेकिन मैं सैकड़ों माताओं के रोने का कारण नहीं बन सकता। ये कथन था आपके प्रताप सिंह बारहठ का। इसके अलावा फिर क्लीवलैंड ने जब 1918 में इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है, 22 साल की महज उम्र में, तब क्लीवलैंड को ये कहना पड़ा था कि मैंने आज तक ऐसा कुंवर प्रताप, यानी किसके बारे में, प्रताप सिंह बारहठ के बारे में कहा था, जैसा युवक नहीं देखा। मैंने आज तक कुंवर प्रताप जैसा युवक नहीं देखा। ये जो कथन था ये क्लीवलैंड का था। किसके बारे में? प्रताप सिंह बारहठ के बारे में ये आपका कथन था। बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत आपको याद रखना है। अब बढ़ते आगे, मारवाड़ हितकारिणी सभा का गठन किसने किया था? तो मारवाड़ हितकारिणी सभा का जो गठन किया था वो जयनारायण व्यास के द्वारा किया गया था। परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई। परोपकारिणी सभा की जो स्थापना हुई थी आपकी अठारह सौ तिरासी में हुई थी। कब हुई थी? अठारह सौ तिरासी के अंदर। बृहत राजस्थान का राज प्रमुख किसे बनाया गया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका भोपाल सिंह को बनाया गया था। किसे बनाया गया? भोपाल सिंह को बनाया गया था। बृहत राजस्थान में आपकी चार चार रियासतों का विलय हुआ था, जे जे बी, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर, ठीक है। और इसका जो महाराज प्रमुख बनाया था वो किसे बनाया था? भोपाल सिंह को बनाया था। बिल्कुल आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। उदयपुर में हिंदी वन हिंदी विद्यापीठ की स्थापना किसने की थी? सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा जनार्दन राय नागर ने। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जसमा ओढ़न का संबंध किस नाट्य विद्या से है? तो जसमा ओढ़न का जो संबंध है वो भवाई नाट्य से, भवाई लोक नाट्य जो कि एक नृत्य है, ये कि एक व्यवसायिक श्रेणी के अंदर शामिल होता है। ये सवाल कई बार पूछा, अभी सीईटी के अंदर भी पूछा था, इससे पहले आपका वीडियो का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी शायद भवाई का पूछा गया, तो बार बार रिपीट हो रहा, आपको बिल्कुल याद रखना जसमा ओडन। अगला क्वेश्चन, बीकानेर राज्य की ओर से मार्च 1818 में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? तो ये काशीनाथ ओझा ने किए थे। किसने किए थे? काशीनाथ ओझा के द्वारा आपके किए गए। तो ऑप्शन नंबर टू जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जेंटलमैन एग्रीमेंट का संबंध रहा है कौन सी रियासत से? तो जयपुर रियासत से था। हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल जो कि उसके प्रधानमंत्री थे उस समय, उनके मध्य आपका हुआ था जेंटलमैन एग्रीमेंट 1942।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े जिले हैं। तो राजस्थान के अंतर्राष्ट्रीय सीमा से देखो जुड़े जिले, चूरू तो है नहीं, ये तो खत्म हो गया आपका, जोधपुर भी नहीं, ये भी खत्म है, जालोर भी नहीं, ये भी खत्म, तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। देखो अंतर्राष्ट्रीय सीमा की मैं बात कर लूँ तो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा की जो लंबाई एक हज़ार सत्तर किलोमीटर। देखो पुरानी मैं चर्चा करूँ तो ये आपका गंगानगर था, ये आपका बीकानेर था, ये आपका जैसलमेर और ये आपका बाड़मेर। अगर नई की बात कर लेता हूँ तो हल्का सा देखो यहाँ पर फलोदी आ गया और यहाँ पर अनूपगढ़ जिला आ गया। नए जिलों के अनुसार तो कुल अंतर्राष्ट्रीय सीमा को छूने वाले राजस्थान के छः जिले हो गए और पुरानों की मैं बात कर लूँ तो चार जिले ही थे आपके, ठीक है। लेकिन देखो ऑथेंटिक बुक आई नहीं है तो मैं तो आपको यही कहना चाहूँगा कि चार जिले आप मानो अभी तक, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा सीमा जो बनाता था वो जैसलमेर बनाता था, चार सौ चौंसठ किलोमीटर, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और सबसे कम आपकी बीकानेर की थी एक सौ अड़सठ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। राजस्थान भू क्षेत्र में अरावली पर्वतमाला की लंबाई कितनी है? तो राजस्थान में जो अरावली की लंबाई है पाँच सौ पचास किलोमीटर है, जबकि कुल लंबाई छह सौ बानवे किलोमीटर है। अरावली की कुल लंबाई कितनी होगी? छह सौ बानवे किलोमीटर होगी। राजस्थान में जो लंबाई है वो कितनी है? तो राजस्थान में जो लंबाई है वो है आपकी पाँच सौ पचास किलोमीटर, बिल्कुल आपको याद रखना। अरावली को तीन भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में? तीन भागों में। तो उत्तरी अरावली, मध्य अरावली और दक्षिणी अरावली। उत्तरी अरावली की सबसे ऊंची चोटी रघुनाथगढ़, मध्य अरावली की सबसे ऊंची चोटी गौरम घाट, दक्षिणी अरावली की सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है। क्लियर, बिल्कुल आपको याद रखना। और अरावली का जो और अरावली का जो निर्माण हुआ था कौन से काल में हुआ था? प्री कैम्ब्रियन काल के अंदर हुआ था। कौन से काल में? प्री कैम्ब्रियन काल के अंदर आपका अरावली का निर्माण हुआ था, बिल्कुल आपको याद रखना है। अब बढ़ते आगे, ऊपरमाल राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश का हिस्सा है? तो ऊपरमाल जो है आपको सभी को पता है, ये आपके दक्षिणी पूर्वी पठार जो है इसका हिस्सा है ऊपरमाल, क्योंकि ऊपरमाल का जो पठार पड़ता है आपके चित्तौड़गढ़ के भैंसरोड़गढ़ से लेकर भीलवाड़ा के बिजोलिया तक फैला हुआ है। तो मैं बता रहा था ऊपरमाल का पठार आपके बिजोलिया से भैंसरोड़गढ़ है और ये आपके दक्षिणी पूर्वी पठार का हिस्सा है, और दक्षिणी पूर्वी पठार मालवा का हिस्सा है और मालवा आपका विंध्य श्रेणी का हिस्सा है। ठीक है, थोड़ा टी ब्रेक हो गया, मैं थोड़ा सा चाय पीने लग गया हूँ। तो अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो बड़ा अच्छा सवाल है कि राजस्थान में झीलों का पश्चिम से पूर्व की ओर सही क्रम कौन सा है? वैसे इतना टफ भी नहीं है लेकिन अच्छा सवाल है।
देखो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ किसने पूछा पश्चिम से पूर्व, तो सबसे पूर्व में तो आपका राजसमंद जिला है, राजसमंद झील आ जाएगी। तो पहले दो तो वैसे ही कैंसिल हो गए, पचपदरा तो हो नहीं सकता, दो बचा, या तो पहला होगा या चौथा होगा। क्लियर। अब देखो पहले और चौथे में इधर कायलाना इधर पचभद्रा, तो बाड़मेर जो है जोधपुर के जोधपुर के पश्चिम में है, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल आपको याद रखना। देखो चौबीस का जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पचभद्रा झील पहले पड़ती है, फिर आपकी कायलाना आती है, फिर आपके बालसमंद आती है, फिर आपकी राजसमंद आती है। ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। कायलाना बालसमंद मीठे पानी की झील है, पचभद्रा इसमें खारे पानी की झील है, और राजसमंद झील भी मीठे पानी की झील है। <coughs> सॉरी गाइस। अगला सवाल आपके सामने, राजस्थान भूक्षेत्र में पूर्ण रूपेण बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखो बड़ा अच्छा सवाल पूछा। अब देखो मैं बताऊंगा आपको राजस्थान में और राजस्थान की, आपको याद रखना राजस्थान में क्या याद रखोगे, राजस्थान में और राजस्थान की। देखो राजस्थान की पूछ ले तो सबसे लंबी नदी चंबल हो जाएगी, और राजस्थान में पूछ ले तो सबसे लंबी नदी आपकी कौन सी हो जाएगी, बनास नदी जो है आपकी सबसे लंबी नदी हो जाएगी। 25 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बनास नदी आपके खमनोर की पहाड़ी कुंभलगढ़ के नज़दीक राजसमंद से निकलती है, जबकि चंबल नदी आपकी जानापाव की पहाड़ी मध्य प्रदेश से आती है और चित्तौड़गढ़ के चौरासीगढ़ से राजस्थान में प्रवेश करती है। बिल्कुल आपको याद रखना है। और फिर ये राजस्थान में बहती यूपी के इटावा नगर में यमुना नदी में मिल जाती है आपकी कौन सी नदी, चंबल नदी। बिल्कुल आपको याद रखना है। और लूणी नदी आपके अजमेर के नागपहाड़ से निकलती है। ठीक है, अजमेर का जो आपका पुष्कर है, पुष्कर के पास एक नागपहाड़ बना हुआ, वहाँ से आपकी लूणी नदी निकलती है। ठीक है, और मैं बात कर लूँ चंबल बता दिया मैंने, माही जो कि महद झील मध्य प्रदेश से निकलती है, बिल्कुल आपको याद रखना। दक्षिणी राजस्थान में बहती है, कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है। क्वेश्चन नंबर 26 की अगर मैं बात कर लूँ तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं। राजस्थान में औसत वार्षिक वर्षा की सर्वाधिक परिवर्तनशीलता आलेखित करने वाले जिले हैं, ये आपको बताना। तो देखो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे ज़्यादा जो वर्षा में डिफरेंस आता है ना वो जैसलमेर और बाड़मेर में आता है। कभी थोड़ी सी अच्छी बरसात हो जाती, कभी बिल्कुल कम बरसात हो जाती। सबसे ज़्यादा जो वर्षा में परिवर्तनशीलता दे सकती है वो जैसलमेर और बाड़मेर। तो 26 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन।
राजस्थान में सबसे ज़्यादा बरसात स्थान की बात करूँ तो माउंट आबू में होती है। कहाँ होती है भाई? माउंट आबू के अंदर होती है। और मैं बात कर लूँ जिलों के अनुसार सबसे ज़्यादा बरसात कहाँ होती है तो झालावाड़ के अंदर होती है। झालावाड़ जिले में सबसे ज़्यादा बरसात होती है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और राजस्थान में देखो बंगाल की खाड़ी का मानसून भी आता है और अरब सागर का मानसून भी आता है, लेकिन ज़्यादा बरसात आपके बंगाल की खाड़ी के मानसून से आपको मिलती है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। मिट्टी की लवणीयता और क्षारीयता का ठोस उपचार क्या है? तो 27 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा जिप्सम का शोधन ही आपका मिट्टी के अंदर जो आपकी नमक की मात्रा यानी लवणीयता और क्षारीयता बढ़ जाती है, जिप्सम का प्रयोग करके आप आपकी खेत की जो मिट्टी है उसे वापस से उपजाऊ बना सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बड़ा ही शानदार क्वेश्चन, इसके बारे में मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। तो क्वेश्चन नंबर 28 आपके सामने है, राजस्थान में कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भूभाग पर वनों का विस्तार है? तो देखो इसकी मैं बात कर लेता हूँ, तो इसके बारे में अच्छे से अपन देखने वाले हैं। तो देखो उस समय जो इसका राइट आंसर था आपका था 9.55, लेकिन वर्तमान में मैं बात कर लेता हूँ तो कितने भूभाग पर वनों का विस्तार है तो 9.60 है भाई। कितना? 9.60, आपको बिल्कुल याद रखना। अब मैं बात कर लेता हूँ, देखो <clears throat> राजस्थान में आपको बिल्कुल याद रखना कि सबसे ज़्यादा प्रशासनिक वनों की दृष्टि से राजस्थान को तीन भागों में वन बांटे गए, तो आपको याद रखना यहाँ से सवाल बनता, आरक्षित वन, रक्षित वन और अवर्गीकृत वन। अवर्गीकृत वन, ठीक है, आरक्षित, रक्षित, अवर्गीकृत वन। आरक्षित वन राजस्थान में कुल कितने प्रतिशत पर फैला हुआ है तो आपको बिल्कुल याद रखना छप्पन पॉइंट चार प्रतिशत। कितना? छप्पन पॉइंट फोर थ्री प्रतिशत के दो। और रक्षित वनों की मैं बात कर लेता हूँ तो रक्ष सॉरी का सॉरी सॉरी आरक्षित वन नहीं है, ये रक्षित वन है छप्पन पॉइंट चार और आरक्षित वन जो है आपके सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट की बात कर लूँ तो सैंतीस पॉइंट जीरो पाँच, सैंतीस पॉइंट जीरो पाँच पे तो आपके आरक्षित वन है, रक्षित वन छप्पन पॉइंट तैंतालीस पे, अवर्गीकृत है आपके छः पॉइंट बावन, कितने? छः पॉइंट बावन पर फैले हुए आपके। क्लियर, बिल्कुल आपको याद रखना है। ये देखो ये आंकड़ा बार बार पूछा जाता है। एक बार सवाल क्या पूछा है कि राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं, आरक्षित, रक्षित या अवर्गीकृत, तो इसका राइट आंसर था रक्षित। रक्षित को ही सुरक्षित वन भी कहा जाता है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, बिल्कुल आपको याद रखना। अब देखो मैं आपको बता देता हूँ, राजस्थान में सबसे ज़्यादा आपके आरक्षित वन जो पाए जाते हैं वो उदयपुर में पाए जाते हैं। राजस्थान में सबसे ज़्यादा रक्षित वन आपके बारां के अंदर पाए जाते हैं। राजस्थान में सबसे ज़्यादा अवर्गीकृत वन जो पाए जाते हैं आपके कहाँ पाए जाते हैं तो बीकानेर में पाए जाते हैं। क्लियर, यहाँ से सवाल बन सकता है। सवाल कैसा बनेगा कि राजस्थान में सबसे ज़्यादा आरक्षित वन कहाँ पाए जाते हैं, राजस्थान में सबसे ज़्यादा रक्षित वन कहाँ पाए जाते हैं और राजस्थान में सबसे ज़्यादा अवर्गीकृत वन कहाँ पाए जाते हैं। क्लियर, अब मैं आपको बता देता हूँ, देखो और इम्पोर्टेंट आंकड़े, क्योंकि अब मैं देखो दो ट्रिक मैं आपको हमेशा बताता हूँ, जो मेरे से रेगुलर जो विद्यार्थी जुड़े हुए हैं उनको पता भी होगा कि सर बताते हैं। एक तो सिविल सर्विस एग्जाम यूपीएससी आपको याद रखना है, यूपीएससी, एक आपको याद रखना है यूएपी और बी। देखो प्रतिशत की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन पाए जाने वाले राजस्थान के चार जिले उदयपुर, प्रतापगढ़, सिरोही, करौली। क्रम से बता रहा हूँ, बिल्कुल क्रम से सेट है, ठीक है। अब अगर आपको अवरोही, अवरोही से पूछे तो ऊपर से स्टार्ट कर देना और आरोही से पूछे तो नीचे से स्टार्ट कर देना। फिर क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन राजस्थान के चार जिले कौन कौन से? उदयपुर, अलवर, प्रतापगढ़, बारां। ये तो मैं बताता हूँ। इसके अलावा देखो आज मैं आपको कम वाला भी बताने वाला हूँ कि राजस्थान में न्यूनतम वन क्षेत्र वाले कौन से चार जिले। एक छोटी सी ट्रिक याद रखनी है आपको, चू, हा, जो और गा। चूहा जोगा आपको याद रखना। चू से चूरू, हा से आपका क्या हो जाएगा हनुमानगढ़, जो से आपका जोधपुर, गा से आपका गंगानगर। चूहा जोगा ये क्या है? चूहा जोगा राजस्थान में सबसे कम क्षेत्रफल की दृष्टि से जो चार जिले हैं आपके वो, वो मैंने आपको बताए, चूरू, हनुमानगढ़, जोधपुर और गंगानगर। और प्रतिशत की दृष्टि से अगर आपको पूछ ले कि चार सबसे कम जो वन क्षेत्र पाए जाने वाले जिले कौन से है, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा जोचू जेबी। एक छोटी सी ट्रिक याद रखनी है आपको, जोचू जेबी, जोचू जेबी, जो से जोधपुर, चू से चूरू, जे से जैसलमेर और बीकानेर। क्लियर, बिल्कुल आपको याद रखना। जोधपुर देखो प्रतिशत की दृष्टि से सबसे कम वन आपके पाए जाते हैं जोधपुर में। प्रतिशत की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन मैंने उदयपुर बताया था, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे ज़्यादा वन उदयपुर में, सबसे कम वन आपका चूरू में है। देखो क्षेत्रफल की दृष्टि से और प्रतिशत की दृष्टि से कम और ज़्यादा तो बिल्कुल आपका मैंने आपको बता दिया, प्रतिशत की दृष्टि से सबसे ज़्यादा उदयपुर में, सबसे कम प्रतिशत की दृष्टि से जो वन पाया जाता है आपका कहाँ पाया जाता है, तो जोधपुर में पाया जाता है। जबकि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम कौन से जिले में पाया जाता है, तो चूरू जिले में। बिल्कुल ये चार ट्रिक आपको याद रखनी है, इससे आपका सारे जो वन है वो बिल्कुल आपके क्लियर हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन है आपके सामने, राजस्थान का मुख्य सोयाबीन उत्पादक कृषि जलवायु खंड है। तो उनतीस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान, ऑप्शन नंबर तीन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद द्वारा केंद्रीय ऊंट अनुसंधान संस्थान की स्थापना किया गया है, कहाँ पर की गई? तो थर्टी का जो राइट आंसर हो जाएगा जोड़बीड़ के अंदर, ठीक है। जोड़बीड़ ये आपका बीकानेर में पड़ता है। कब स्थापना हुई थी? देखो उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी, आपको याद रखना उन्नीस सौ चौरासी के अंदर।
राजस्थान में कितने मृगवन है? तो राजस्थान में आपके सात मृगवन है भाई। राजस्थान में कितने मृगवन है? सात मृगवन है। सातों मृगवन मैं आपको बता देता हूँ। पुष्कर मृगवन ये आपके अजमेर में पड़ता है, अशोक विहार मृगवन जयपुर में पड़ता है, माचिया सफारी जोधपुर में पड़ता है, चित्तौड़गढ़ मृगवन चित्तौड़ में पड़ता है, संजय उद्यान मृगवन जयपुर के अंदर पड़ता है, सज्जनगढ़ मृगवन उदयपुर में पड़ता है, अमृता देवी मृगवन खेजड़ली जोधपुर में पड़ता है। तो सात मृगवन मैंने आपको बता दिया, ये सातों मृगवन आपको याद रखने हैं। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देख लेते हैं अगला क्वेश्चन आपका क्या है। राजस्थान में वन्यजीव अभ्यारण्यों का दक्षिण से उत्तर की ओर सही क्रम पहचानना आपको। तो थर्टी टू का देख लेते हैं। इसने कहा दक्षिण से उत्तर की तरफ, तो सबसे दक्षिण में तो आपका चित्तौड़गढ़ है, तो ऑप्शन नंबर फोर ये तो देखते हो गया क्लियर आपका, क्योंकि भाई सबसे दक्षिण में तो चित्तौड़गढ़ पड़ता है, जमुआ रामगढ़ तो आपका जयपुर में है, और सवाई मानसिंह आपका कहाँ पड़ता है? सवाई मानसिंह आपका पड़ता है ना सवाई माधोपुर में, तो फिर हो ही नहीं सकता। तो ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर आपका जवाहर सागर, फिर सवाई मानसिंह, फिर जमुआ रामगढ़, क्लियर। राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर परियोजना की चरम सिंचाई क्षमता कितनी है? तो तैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस पॉइंट तिरसठ लाख हेक्टर थी, और वर्तमान की मैं बात कर लूँ तो बीस लाख हेक्टर से भी अधिक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मेजा बांध का निर्माण राजस्थान की किस नदी पर किया गया? तो मेजा बांध का जो निर्माण किया गया वो कोठारी नदी पर किया गया। कौन सी नदी पे? कोठारी नदी पर आपका किया गया है मेजा बांध का निर्माण। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पैंतीसवां क्वेश्चन है। पैंतीसवां क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ। वर्ष 2011 के भूजल सर्वेक्षण के अनुसार राजस्थान में अपने भूजल में 100 प्रतिशत से अधिक दोहन वाले सुपर क्रिटिकल डार्क जोनों की संख्या कितनी है? तो 35 का जो राइट आंसर है वो एक सौ बहत्तर है, ठीक है। लेकिन वर्तमान आंकड़ों के अनुसार अगर मैं बात कर लूँ, इकतीस मार्च 2022 के आंकड़ों के अनुसार बता रहा हूँ, तो राजस्थान में कुल भूजल ब्लॉक कितने हैं? दो सौ पचानवे भूजल ब्लॉक है। कितने भूजल ब्लॉक है? देखना, ये डिटेल आपको कहीं नहीं मिलेगी, बहुत रियर केस में किसी ने बताई होगी। मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, नोट्स में ज़रूर ऐड करना। राजस्थान में कुल कितने भूजल ब्लॉक है? दो सौ पचानवे भूजल ब्लॉक है, ठीक है। उसमें से दो पहले एक सौ बहत्तर थे, कब? 2011 में, अब बढ़कर 219 हो गए भाई, ठीक है। सुपर क्रिटिकल डार्क जोन के अंदर कितने आ गए? अति दोहित श्रेणी में 219 है। फिर इसके बाद मैं बात कर लेता हूँ आपके संवेदनशील कितने हैं, तो 22 है, ठीक है, बिल्कुल आपको याद रखना। और मैं बात कर लेता हूँ अर्ध संवेदनशील कितने, तो 20 है आपके। अर्ध संवेदनशील डार्क जोन कितने आपके, तो 20 हो गए। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ सुरक्षित कितने ब्लॉक बचे हैं, तो 38 ब्लॉक ही सुरक्षित बचे। कितने? 38 ब्लॉक ही आपके सुरक्षित बचे हैं। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो तीन जो है आपके वो बिल्कुल तीन जो भूजल ब्लॉक है वो लवणीय भूजल ब्लॉक है।
तो ये कुल टोटल मैंने आपको बताया कितने, वर्तमान में दो सौ पचानवे भूजल ब्लॉक है, इसके अंदर अति दोहित श्रेणी में 219 है, ठीक है, संवेदनशील 22 है, अति संवेदनशील आपके 20 है और सुरक्षित आपके अड़तीस है, तीन आपके लवणीय भूजल ब्लॉक हैं। नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार बता रहा हूँ, 2022 के बाद अब तक रिपोर्ट नहीं आई है। अब देखो राजस्थान में जो बरसात होती है वो तो होती है सौ प्रतिशत मान लो, लेकिन भूजल जमीन से जो निकाला जाता है वो डेढ़ सौ प्रतिशत निकाल लिया जाता है, इसलिए राजस्थान में भूजल संकट बढ़ता ही जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। पंकक स्लेरी राजस्थान के किन जिलों की पारिस्थितिकी भूमि और उर्वरा शक्ति दोनों को अपूर्णित क्षति पहुंचा रही है? तो 36 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर एक, राजसमंद और उदयपुर को। ऑप्शन नंबर वन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र में भू प्रदूषण का मूल कारण क्या है? तो सैंतीस का जो राइट आंसर हो जाएगा मिट्टी की लवणीयता और क्षारीयता, बिल्कुल आपको याद रखना है। आईजीएनपी की मैं बात कर लेता हूँ तो देखो इसका नाम इंदिरा गांधी नहर कब रखा गया, तो इसका पुराना नाम क्या था, ये सवाल आपसे पूछा जा सकता है, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल। इसका पुराना नाम था राजस्थान नहर, इसका पुराना नाम क्या था? राजस्थान नहर। और उन्नीस सौ चौरासी में इसका नाम बदल दिया गया, क्या नाम कर दिया गया? इंदिरा गांधी नहर परियोजना इसका नाम कर दिया गया है, बिल्कुल आपको याद रखना। इसके अलावा देखो इसमें जो लिफ्ट नहर है वो तो आपके साथ है, शाखाएं इसकी कितनी? नौ है, और चार आपकी इसकी उपशाखाएं, कितनी उपशाखाएं? चार आपकी उपशाखाएं हैं, बिल्कुल आपको याद रखना है। राजस्थान में महाराजा अग्रसेन सड़क मार्ग का भाग है, तो 38 का जो राइट आंसर हो जाएगा सुपर नेशनल हाईवे। कौन सा highway? Super national highway. Option number four आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 39 की बात कर लेता हूँ। राजस्थान में गुजरने वाले निम्नलिखित राजमार्गों में से राज्य सीमा की सबसे कम लंबाई वाला मार्ग कौन सा है? तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर तीन जो है आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, राष्ट्रीय राजमार्ग बारह। अब लेकिन इसके बारे में मैं थोड़ी सी चर्चा करने से पहले मैं इसका नया नाम आपको बता देता हूँ कि भाई इसका नया नाम क्या, तो इसका नया नाम हो गया आपका कितना? बावन। एन एच बारह का नया नाम हो गया बावन। और ये राजस्थान के कौन कौन से ज़िले में गुजरता है? तो जयपुर, जयपुर से टोंक, टोंक से आपका देवली, देवली से आपका बूंदी, बूंदी से आपका कोटा, कोटा से आपका झालावाड़ होता हुआ ये जबलपुर तक जाता है, बिल्कुल आपको याद रखना। इस एन एच बारह की जो कुल लंबाई आठ सौ नब्बे है उसमें से चार सौ किलोमीटर ये राजस्थान के अंदर है, आपको बिल्कुल याद रखना कितना, चार सौ किलोमीटर राजस्थान के अंदर है। अब बढ़ता है अगला क्वेश्चन की और आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ देख लेते हैं, फिर आपके चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। राजस्थान में लिग्नाइट कोयला का प्रमुख जमाव कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में लिग्नाइट जो मिलता है आपको देखो कपूरडी, मेड़ता और पलाना, कपूरडी, मेड़ता और पलाना, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
मेड़ता तो आप सभी को पता है कि भाई नागौर में, लेकिन ये पलाना और ये कपूरडी कौन से ज़िले में आते हैं ये आप मुझे कमेंट करके बताना, ठीक है। बिल्कुल आप बता सकते हो, और आसान भी, इतना हार्ड भी नहीं है। तो आज की क्लास को यही ख़त्म करना चाहेंगे। इससे पहले क्लास आपको कैसी लगी, तो क्लास अगर आपको अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों के साथ ज़रूर शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बड़ी बेहतर तरीके से अपन अपनी तैयारी को आगे बढ़ाने वाले हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आप सभी साथियों का धन्यवाद।